BPC-001 के generalpsychology के दिसंबर जो 2022 में पूछे गए हैं आपके कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपको हम थोड़ा एक्सप्लेन करके बता देते हैं। ये आपके 50 मार्क्स के पूछे गए थे और टाइम पीरियड आपका 2 आवर्स के थे, ठीक है। तो इसमें आपको 3 सेक्शन थे। सेक्शन ए में जो है दे भी रखा है answer any 2 of the following questions in about 400 words. कहते हैं कोई भी जो है दो आपका जो क्वेश्चंस नीचे दिए गए हैं उसको कितने में लिखना है आपको 400 वर्ड्स में लिखना है और हर एक क्वेश्चन कितने मार्क्स में है आपको 10 मार्क्स में है। ये खास करके जो दिए गए हैं ना इसमें, ये कोई भी आपको को इसमें 2 लिखना है। जैसे फर्स्ट में है आपका define psychology, discuss the basic fields of psychology, 3 + 7 का है। 3 + 7 का यहाँ पे मीनिंग हुआ कि 3 मार्क्स आपको डिफाइन साइकोलॉजी में मिलेंगे और discuss the basic fields of psychology है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि IGNOU में कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन को रिपीट करके पूछा जाता है। अगर आपने 5-10 साल के पेपर पढ़ रखे हैं अच्छे तरीके से क्वेश्चन को, तो वही क्वेश्चन आपको अलग-अलग तरीके से घुमा के पूछा जाता है और लगभग 50% क्वेश्चन इसी टाइप के होते हैं। लेकिन आपके लिखने की जो कला होती है वो हम आपको वीडियो सेपरेटली बना देंगे, वो आपकी अच्छी होनी चाहिए। आप किस टाइप से लिखते हैं ये IGNOU में बहुत मस्ट है। क्वेश्चन आपको ज़्यादा डिफिकल्ट आपको लगेगा नहीं कि ये पूछा जा रहा है, लेकिन आप किस टाइप से उसका रिप्लाई करते हैं, किस टाइप से उसको आंसर करके आते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सेकंड जो आपको क्वेश्चन है ये कह रहा है कि अलग-अलग प्रकार के जो एस्पेक्ट्स हैं परसेप्चुअल डेवलपमेंट के, उसको आपको एस्पेक्ट्स को बताना है। जो थर्ड क्वेश्चन है इसमें भी वही है, वही है, what is impression formation, explain impression formation through stereotyping. तो आपको जो 3 मार्क्स हैं वो आपको है इंप्रेशन फॉर्मेशन का, और जो 7 मार्क्स है वो आपको है बताने का कि इंप्रेशन फॉर्मेशन जो है स्टीरियोटाइपिंग के जरिए है, कैसे आप एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट है वह है आपका इसमें एल्यूसिडेट ह्यूमन नर्वस सिस्टम, ये 10 मार्क्स के हैं। ह्यूमन नर्वस सिस्टम को आप कैसे एल्यूसिडेट करेंगे इसके बारे में जो है इसमें दिए हुए हैं। इसके बाद हम आते हैं सेक्शन बी में। तो सेक्शन बी में क्या है कि आपको कोई भी 4 क्वेश्चन करना है, कोई भी 4 क्वेश्चन करना है और हर एक क्वेश्चन जो है आपको 200 कितने में लिखना है, 50 वर्ड्स में लगभग लिखना है आपको। कुछ स्टूडेंट्स क्या होते हैं, लिखते चले जाते हैं, लिखते चले जाते हैं, आंसर में एसेंस होते नहीं है, एक ही चीज़ को रिपीट बार बार करते हैं। इसके ऊपर मैं आपको जो है वीडियो में मैं आपको बता दूंगा अलग से बना करके, ठीक है। तो आप क्वेश्चन देख सकते हैं क्या सब है। फिफ्थ में है explain main components of attitude, discuss Rosenberg's theory of affective cognitive consistency. 2 + 4 mark मतलब 6 मार्क के हैं। 2 मार्क्स आपको मेन कंपोनेंट ऑफ एटीट्यूड बताने का, और जो 4 मार्क्स है वो डिस्कस रोसेनबर्ग थ्योरी बताने का जो अफेक्टिव कॉग्निटिव कंसिस्टेंसी से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट है आपका सिक्स्थ में Explain classical conditioning with help of a suitable diagram, वही पावलोव का है, आप पढ़े होंगे, जो आपको बेल और डॉग को जो है रिप्रेजेंट करके बनाया गया है। तो कहते हैं कि क्लासिकल जो कंडीशनिंग है उसे सूटेबल डायग्राम की मदद से आपको एक्सप्लेन करना है, जो सिक्स मार्क के हैं। सेवन में जो है कहते हैं थ्रेशोल्ड को डिफाइन करना है, थ्रेशोल्ड क्या होते हैं, और जो साइको जो फिजिकल मेथड्स होते हैं उसको भी एक्सप्लेन करना है। ये भी टू प्लस फोर है, मतलब टू मार्क्स के आपके थ्रेशोल्ड हैं और फोर मार्क्स के आपके जो है साइको फिजिकल मेथड्स हैं। एट्थ मार्क, एट नंबर के क्वेश्चन में जाते हैं तो ये भी टू प्लस फोर मतलब सिक्स मार्क्स के हैं। टू मार्क्स से मिलेंगे आपको सोशल इंटरेक्शन के, what is social interaction, discuss the factors in social interaction, मतलब सोशल इंटरेक्शन में क्या-क्या फैक्टर हैं उनकी चर्चा करेंगे। नाइन्थ नंबर में explain the nature and characteristic of behaviour, कि आपको बिहेवियर का जो नेचर और कैरेक्टरिस्टिक है इसके बारे में आपको जो है एक्सप्लेन करना है। मैंने बहुत सारे वीडियो जो है आपको बना करके अपलोड कर दिए हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से किए हैं, एक एक लाइन की हिंदी निकाल के बताई है। तो बहुत सारे आपको इसमें से क्वेश्चन होंगे जो उसमें आपको मिल जाएंगे, तो आप उसमें देख सकते हैं। सभी का मैंने थंबनेल भी लगा दिया है जिससे आपको क्वेश्चन को खोजने में दिक्कत ना हो। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका सेक्शन सी में कहते हैं कि नीचे जो तीन दिए गए हैं टेन इलेवन ट्वेल्व, तो इसमें से कोई भी दो के ऊपर हंड्रेड वर्ड्स में लगभग जो है आपको नोट लिखना है और हर एक जो है थ्री थ्री मार्क्स के हैं, तो मतलब टोटल सिक्स मार्क के हैं इसमें भी। जैसे कि टेन में है साइकोलॉजी, लॉ और क्रिमिनोलॉजी क्या होते हैं वो बताना है। इलेवन में है द एक्टर ऑब्जर्वर इफेक्ट क्या होता है वो बताना है। इल्यूजन क्या होते हैं वो बताना है। तो I hope you would have taken a lot of help from this video and you can just watch other videos.